हेलो दोस्तों, आज इस video में आप सबको देखने को मिलेगा प्राकृतिक गैस और प्राकृतिक गैस का उपयोग। तो एक एक चीज़ को ध्यान से देखिएगा, आसानी से आपको आ जाएगा। प्राकृतिक गैस इंग्लिश में कहते हैं नेचुरल गैस। यहाँ पर देखिए मैंने लिखा है कि जिस भी गैस को किसी ने नहीं बनाया हो उसे प्राकृतिक गैस कहते हैं। सिंपल है परिभाषा कि जिस भी गैस को किसी ने नहीं बनाया हो उसे प्राकृतिक गैस कहते हैं। जैसे में देख सकते हैं oxygen, carbon dioxide, nitrogen, methane, ethane, propane, butane, PNG, LPG, CNG और एलएनजी आदि। ये सारे के सारे जो भी गैसें आपको दिख रहे हैं ये प्राकृतिक गैस हैं। इनको हम प्राकृतिक गैस क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इन सभी गैसों को किसी ने नहीं बनाया है, ठीक है। और प्राकृतिक गैस में बहुत सारे गैसें मिले हुए होते हैं। प्राकृतिक गैस को हम कई गैसों का मिश्रण भी कहते हैं, ठीक है। कुछ गैसें ऐसे हैं जो आपको खुले वातावरण में देखने को मिल जाते हैं, जैसे में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, ये आपको वातावरण में देखने को मिलता है। लेकिन कुछ गैसें ऐसे हैं जिनको ज़मीन के अंदर से खोदकर निकाला जाता है। तो जैसे में आप देख सकते हैं पीएनजी, एलपीजी, सीएनजी, एलएनजी आदि। कुछ गैसें हैं जिनको ज़मीन में से खोदकर निकाला जाता है और कुछ गैसें आपको खुले वातावरण में देखने को मिल जाएंगे। तो प्राकृतिक गैस में आप यही चीज़ ध्यान में रखिएगा कि जिस भी गैस को किसी ने नहीं बनाया है उसे हम कहते हैं प्राकृतिक गैस, ठीक है। तो चलिए अब हम समझ लेते हैं प्राकृतिक गैस का उपयोग। प्राकृतिक गैस का उपयोग तो यहाँ पर देखिए, सांस लेने में, खाद्य निर्माण में, विद्युत बनाने में, घरेलू गैस उपयोग में, वाहनों के ईंधन के रूप में, कारखानों में ईंधन के रूप में। इस video में हमने सीखा प्राकृतिक गैस और प्राकृतिक गैस का उपयोग। तो I hope आप इसे आसानी से समझ गए होंगे। अगर आपको ये video पसंद आया होगा तो video को लाइक कीजिएगा। ऐसे ही मज़ेदार video के लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली video में।